नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
झारखंड के पूर्व मंत्री समरेश सिंह का निधन, समर्थकों में शोक की लहर। बीजेपी के कदावार नेता व सूबे की बाबूलाल मरांडी सरकार में मंत्री रहे समरेश सिंह का इक्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे लंबे समय से बीमार थे। समरेश सिंह ने बोकारो के चंदन कियारी प्रखंड में लालपुर पंचायत अंतर्गत देवलटांड़ गांव स्थित पैतृक आवास में आज सुबह साढ़े छह बजे अंतिम सांस ली। बारह नवंबर को तबीयत खराब होने पर समरेश सिंह को पहले बोकारो और फिर रांची स्थित मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया था। सोलह दिनों तक चले इलाज के बाद उनतीस नवंबर को समरेश सिंह वापस बोकारो लौटे थे। बता दें कि साल उन्नीस सौ सतहत्तर में बागमारा विधानसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में जीत हासिल कर राजनीतिक सफर की शुरुआत करने वाले समरेश सिंह झारखंड गठन के बाद बनी बाबूलाल मरांडी सरकार में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री रहे। उनको कोयलांचल की राजनीति का बड़ा चेहरा माना जाता था। समरेश सिंह अपने पीछे दो बेटे और एक पुत्रवधू को छोड़ गए हैं। कहा जाता है कि उन्नीस सौ अस्सी में भारतीय जनता पार्टी के पहले अधिवेशन में समरेश सिंह ने ही पार्टी का चुनाव चिन्ह कमल फूल रखने का सुझाव दिया था, जिसे मान लिया गया। दरअसल उन्नीस सौ सतहत्तर में जब समरेश सिंह निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव जीते थे तो उनका चुनाव चिन्ह कमल का फूल ही था। झारखंड कैबिनेट की बैठक शुरू, कई अहम मुद्दों पर होगी चर्चा। झारखंड कैबिनेट की बैठक आज शाम चार बजे से प्रोजेक्ट भवन में शुरू हो गई है। इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। इसमें ओबीसी आरक्षण के बिना निकाय चुनाव कराए जाने के फैसले पर पूर्ण विचार भी हो सकता है। साथ ही किसानों से जुड़े मुद्दे पर विशेष रूप से विचार किया जाएगा। किसानों को राहत कैसे दी जाए, इस पर भी चर्चा होगी। बैठक में धान खरीद को लेकर प्रस्ताव पर भी बात की जाएगी। इसके अलावा झारखंड विधानसभा के शीतकालीन सत्र को लेकर भी निर्णय लिया जाएगा। झारखंड नगर निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण का मामला सुप्रीम कोर्ट ने राज्य के मुख्य सचिव को नोटिस जारी किया है। आजसू सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी की ओर से अवमाननावाद याचिका दायर की गई थी। इसी के आलोक में मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट के संजय किशन कौल और अभय एस ओका की बेंच ने नोटिस जारी किया है। इस मामले की अगली सुनवाई तेरह जनवरी दो हज़ार तेईस को निर्धारित की गई है। पलामू में भाकपा माओवादी नक्सली नारायण यादव गिरफ्तार, कई मामलों में थी तलाश। जिला पुलिस की कार्रवाई में भाकपा माओवादी नक्सली नारायण यादव गिरफ्तार किया गया है। टॉप माओवादी में शामिल नारायण यादव को पकड़ने में आखिरकार पुलिस सफल हुई है। नारायण यादव को पुलिस कई मामलों में तलाश कर रही थी। पलामू पुलिस ने छतरपुर थाना क्षेत्र के लावादाग के इलाके से नारायण यादव को गिरफ्तार किया है। थाना प्रभारी शेखर कुमार के नेतृत्व में हुई छापेमारी में माओवादी नक्सली को गिरफ्तार किया है। इस मामले में अब आगे की कार्रवाई की जा रही है। पुलिस के जवान ने की आत्महत्या, घर में लगा ली फांसी। रांची में झारखंड पुलिस के जवान ने आत्महत्या कर ली है। इटकी थाना क्षेत्र के महुआ टोली गांव निवासी पुलिस के जवान सुबल तिग्गा तैंतीस वर्षीय ने अपने ही घर में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। सुबल तिग्गा रांची मुख्यालय स्थित पुलिस लाइन में पदस्थापित थे। मामले की जानकारी मिलने पर घटनास्थल पर पहुंची पुलिस के जवान के कब्जे में शव को लेकर पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया है। अभी तक आत्महत्या की वजह सामने नहीं आई है। इटकी पुलिस घटना को लेकर छानबीन कर रही है।
पूर्व मंत्री समरेश सिंह के निधन पर झारखंड के CM hemant सोरेन, बीजेपी नेता बाबूलाल मरांडी ने जताया शोक। झारखंड के कदावार नेता व बोकारो के पूर्व विधायक समरेश सिंह का गुरुवार को निधन हो गया। उन्होंने सिटी सेंटर स्थित अपने आवास पर सुबह करीब साढ़े छह बजे अंतिम सांस ली। इनका अंतिम संस्कार शुक्रवार सुबह नौ बजे पैतृक गांव चंदन कियारी में किया जाएगा। राजकीय सम्मान के साथ इन्हें अंतिम विदाई दी जाएगी। झारखंड के CM hemant सोरेन ने कदावार नेता समरेश सिंह के निधन पर शोक जताते हुए ट्वीट किया है कि उनके निधन की खबर से आहत हूं, उन्हें राजकीय सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी जाएगी। वहीं झारखंड के पूर्व सीएम व बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने समरेश सिंह के निधन पर ट्वीट कर शोक व्यक्त किया है। उन्होंने कहा है कि जननेता समरेश सिंह के निधन की दुखद सूचना से मन व्यथित है। अपने धारदार आंदोलन के लिए वह सदैव याद किए जाएंगे। वहीं केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने ट्वीट कर समरेश सिंह के निधन पर शोक जताया है। उन्होंने कहा है कि उनके निधन का दुखद समाचार मिला है, भगवान उन्हें अपने स्त्री चरणों में स्थान दे। इस
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
झारखंड में बिजली होगी महंगी, जेबीवीएनएल ने दिया टैरिफ बढ़ाने का प्रस्ताव, जाने कितना बढ़ेगा चार्ज। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड जेबीवीएनएल ने वित्त वर्ष 2023-24 के लिए नए बिजली टैरिफ का प्रस्ताव विद्युत नियामक आयोग में सौंपा है। इसमें लगभग 15 से 20% तक टैरिफ बढ़ाने का प्रस्ताव है। हालांकि किस वर्ग में कितना चार्ज बढ़ेगा इसका विवरण अभी नहीं दिया गया है। अभी केवल वार्षिक राजस्व जरूरत और इसमें हो रही कमी का विवरण दिया गया है। 30 नवंबर को प्रस्ताव दाखिल करने की अंतिम तिथि होती है। किस श्रेणी के उपभोक्ताओं का बिजली शुल्क कितना बढ़ेगा इसका प्रस्ताव 1 से 2 माह बाद दिया जाएगा। जेबीवीएनएल के बिजली टैरिफ बढ़ाने के प्रस्ताव पर अंतिम निर्णय विद्युत नियामक आयोग लेगा। इसके लिए जन सुनवाई आयोजित होगी। प्रक्रिया पूरी होने में 3 से 4 महीने का समय लग सकता है। टीएसी पर बढ़ सकती है सरकार और राजभवन के बीच तकरार। झारखंड जनजातीय सलाहकार परिषद टीएसी की नई नियमावली और बैठकों के मुद्दे पर राजभवन और सरकार के बीच टकराव बढ़ सकता है। राज्यपाल की आपत्ति के बाद सरकार के जवाब पर आगे की बातें तय होंगी। राज्यपाल की आपत्ति के बिंदुओं पर सरकार का जवाब जाएगा या नहीं, इस पर राजभवन की आगे की कार्रवाई तय करेगी। सरकार की पूर्व की गतिविधियों पर गौर करें तो राजभवन के प्रश्नों का उत्तर दिया जाना मुश्किल लग रहा है। हालांकि सरकार के स्तर पर विचार चल रहा है। सूत्रों के अनुसार सरकार का जवाब नहीं मिलना या असंतोषजनक प्रतीक होने पर राज्यपाल रमेश बैस कड़े कदम उठा सकते हैं। रांची में एक महिला ने खुद को मारी गोली, रिम्स रेफर। रांची के रातू थाना में एक संध्या कुमारी नामक महिला ने पति से विवाद में खुद को गोली मार ली। यह घटना रातू थाना के कटहल मोड़ का है। फिलहाल महिला को रिम्स ले जाया गया है। वहीं पति को रातू पुलिस हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है।
हर विभाग योजना बजट की नब्बे फीसदी से अधिक राशि खर्च करे। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने विभागीय अधिकारियों को निर्देश दिया है कि हर विभाग बजट का नब्बे फीसदी से ज्यादा खर्च करे, योजना बजट की राशि खर्च करने में कोताही न करे। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि राज्य में केंद्रीय सहयोग से चल रही योजनाओं के लिए केंद्रीय सहायता की राशि अधिक से अधिक लाने की कोशिश करे। इसके लिए केंद्र को भेजे गए प्रस्ताव में त्रुटियां रह गई तो उसे दुरुस्त कर ले और इस काम को पूरी तत्परता से करे। मुख्य सचिव कल प्रोजेक्ट भवन में योजना बजट राशि के खर्चों की समीक्षा कर रहे थे। दुमका के सरैयाहाट में गोली मारकर लूट। दुमका के सरैयाहाट थाना क्षेत्र के चिहुटिया मोड़ के पास अपराधियों ने गोली मारकर उत्कर्ष फाइनेंस के कर्मी से लूटपाट की है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी है। जैक में होगी कर्मियों की नियुक्ति, अधियाचना भेजने पर सहमति। झारखंड एकेडमिक काउंसिल के वेतन भोगी कर्मियों के मानदेय बढ़ोतरी की जाएगी। कर्मियों के मानदेय में पच्चीस फीसदी की बढ़ोतरी को कल झारखंड एकेडमिक काउंसिल बोर्ड ने अपनी स्वीकृति दे दी है। जैक बोर्ड की बैठक बुधवार को जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो की अध्यक्षता में हुई। बैठक में लगभग दर्जन भर एजेंडा पर विचार किया गया। कर्मियों के मानदेय में बढ़ोतरी जनवरी दो हज़ार तेईस से प्रभावी होगी। इसके अलावा अब प्रतिवर्ष मानदेय में पाँच फीसदी की बढ़ोतरी होगी। मानदेय में पाँच फीसदी की बढ़ोतरी वर्ष दो हज़ार चौबीस से होगी। जय कर्मियों का वेतन लगभग तीन वर्ष बाद बढ़ा है। बैठक में कर्मचारियों को मिलने वाली स्वास्थ्य सुविधा भी सरकारी कर्मियों के अनुरूप करने पर सहमति बनी। बैठक में पचास मदरसा की मान्यता का भी अनुमोदन किया गया। बोर्ड से मान्यता को अनुमोदन मिलने के बाद अब इन मदरसों को भी अनुदान मिलने का रास्ता साफ हो गया है। जमशेदपुर पुलिस ने बागबेड़ा में की छापेमारी, चौदह पुड़िया ब्राउन शुगर के साथ चार तस्कर गिरफ्तार। जमशेदपुर के बागबेड़ा थाना क्षेत्र में पुलिस ने बुधवार को छापेमारी कर ब्राउन शुगर के साथ चार तस्करों को गिरफ्तार किया है। इस संबंध में डीएसपी लॉ एंड ऑर्डर ने बताया है कि गिरफ्तार युवकों के पास से ब्राउन शुगर की चौदह पुड़िया बरामद की गई है। जमशेदपुर में ब्राउन शुगर का अवैध कारोबार तेजी से फैलता जा रहा है। आए दिन शहर के अलग अलग थाना क्षेत्र से ब्राउन शुगर के साथ नशे का कारोबार करने वाले लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है। बावजूद यह गोरख धंधा थमने का नाम नहीं ले रहा है। रांची में युवक का शव बरामद, लाश की शिनाख्त में जुटी पुलिस। राजधानी में डोरंडा थाना क्षेत्र के द्वारिकापुरी इलाके में अज्ञात युवक का शव मिला है। द्वारिकापुरी के बकेन टोले स्थित नाले में शव मिला है। इसकी सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस ने शव को कब्जे में लिया है। शव को लेकर हत्या की आशंका जताई जा रही है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। यह बता दें कि एक सप्ताह के अंदर राजधानी में दो शव मिले हैं। पिछले दिनों अमरावती कॉलोनी में नाले से अज्ञात महिला का शव मिला था। साहिबगंज के सकरूगढ़ के स्वीटी पैलेस में ईडी की रेड। साहिबगंज के सकरूगढ़ के स्वीटी पैलेस में ईडी की टीम ने छापा मारा है। कुछ देर पहले ही ईडी की टीम सीआरपीएफ जवानों के साथ यहां पहुंची थी।
शक्ति पंकज मिश्रा मामले में साहिबगंज एसपी को सौकोच। पंकज मिश्रा की अवैध खनन मामले में संलिप्त को लेकर केस करने वाले विजय हांसदा से जुड़े मामले में पुलिस मुख्यालय ने साहिबगंज एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा को सौकोच किया है। ईडी के गवाह विजय हांसदा ने आरोप लगाया था कि उससे सादे पेपर पर हस्ताक्षर करवाकर पुलिस में केस वापसी का पिटीशन डलवा दिया गया था। जानकारी के अनुसार पुलिस मुख्यालय ने दुमका डीआईजी के जरिए एसपी से प्रतिवेदन की मांग की है। एसपी से केस में वस्तु स्थिति स्पष्ट करने की मांग की गई है। विजय हांसदा ने केस खत्म करने संबंधित पिटीशन को फर्जी बताया था। इस संबंध में उसने मंगलवार को कोर्ट में पिटीशन भी दिया है। इससे पहले रविवार को दुमका डीआईजी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया था कि विजय ने केस वापसी का पिटीशन एसपी साहिबगंज को दिया है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।